दबंगों में पुलिस का खौफ कैसा है? यह आए दिन वारदातों से सावित हो ही जाता है लेकिन अब इसकी तस्मीरें भी सामने आने लगी है दरसल मारपीट की शिकायत पर पहुँचे दारवगा और सिपाई को दबंगों ने पहले बंधक बनाया और फिर जम कर पिटाई भी कड़ा ली रिपोर्ट खबर के जरीए पुलिस पर दबंगों का कहर लाचार हुआ पुलिस प्रश्वासन मामला जलौन के बिलाया गाउं का है जहां पुलिस को सूचना मिली कि गाउं में कुछ शिरावी आपस में मारपीट करते वे उपद्रफ कर रहे है सूचना पर थाने में तना दरोगा राम सनेही वर्मा एक सिपाही के साथ गाउं में पहुँचे जहां उन्होंने उत्पात कर रहे शरावियों को ललकारा तो दबंग शरावियों ने दरोगा और सिपाही पर ही हमला बोल डाला इतना ही नहीं दबंगों ने दरोगा को बंधक बना लिया और उसी रसी से बांध कर जम कर पीटा तब तक जब तक दरोगा मरने की स्तिती में नहीं हो गया इस बीच वहीं सिपाही ने अपनी जान बचा कर मामली की सूचना को उत्वाली पुलस को दी सुचना पर एसपी डॉक्टर सतीश कुमार सहित दस थानों का पुलिस बल मौके पर पहुँचा जिनों नी दरोगा को दबंगों की चंगुल से बचा कर इलाज के लिए जुला अस्पतार में भरती कराया जहां हालत नाजुक होने पर डॉक्टर ने उसे मेडिकल कॉलिज रेफर कर दिया वही पुलस ने मामले में कारवाई करते वी छोई लोगों को हिरासत में ले लिया है जहां पर जाच करने हमारे दरोगा रांस ने वर्मा आये थे और उनके साथ एक सिपाही भी आया था वही दबंगों के परिवार की महिलाओं का कहना है कि पुलस ने परिवार सहिद उन्हें भी पीटा फलाल गाउ में सुरक्षय व्यवस्था के लिहाद से एक कमपनी पीएसी और पुलस बल को लगाया गया है जलाओं से सुशील नायक आर नाइन टीवी उत्तरप्रदेश उत्तराखन